बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Google form में आप अपने आंसर का फ़ोटो लिख कर, फ़ोटो क्लिक करके कैसे अपलोड कर सकते हैं। ओके, सो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन है find difference of nine upon four and one upon four. इसका आप पहले सॉल्यूशन बना लेंगे कॉपी पर, कॉपी पर इसका सॉल्यूशन लिख लेंगे। कॉपी पर सॉल्यूशन लिखने के बाद आप उस सॉल्यूशन का फ़ोटो खींचेंगे और फ़ोटो खींचने के बाद आप उस फ़ोटो को इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के नीचे अपलोड कर देंगे। अब अपलोड कैसे करना है? अपलोड करने के लिए आप वहाँ पर, जैसे कि हमारे पास एक मैथ्स का इस, एक डेमो क्वेश्चन पेपर है, तो इस पर हम ऐड, यहाँ पर एक क्वेश्चन है find difference of nine upon four and one upon four. Okay, so इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे कॉपी पे। सॉल्व करने के बाद हम ऐड फाइल बटन पर क्लिक करके उसको अपलोड कर देंगे। ठीक है, तो बहुत इजी प्रोसेस है। बस आपको क्या करना है, सॉल्यूशन पहले कॉपी पर बना लेना है। कॉपी पर बनाने के बाद इस ऐड फाइल बटन पर क्लिक करना है। तो ऐड फाइल बटन पर हम क्लिक करते हैं। उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी बना रखा है। तो अब ऐड फाइल क्लिक करने के बाद यहाँ पर select files from your device को हम क्लिक करेंगे। ओके, ये विंडो ओपन होगा इंसर्ट फाइल का, जहाँ पर हमें अपलोड सेक्शन में select files from your device को सेलेक्ट करना है। इस बटन को हम दबाएंगे। Okay, so select files from your device को हम क्लिक करेंगे तो एक नया विंडो ओपन होगा जिसमें चूज़ एन एक्शन पूछेगा। तो इस चूज़ एन एक्शन में हमें कैमरा को क्लिक करना है। ओके, सो नाउ कैमरा को हम क्लिक करेंगे, देन कैमरा ओपन होगा। तो ये सॉल्यूशन जो मैंने पहले से बना कर रखा हुआ था, ये इसका हम फ़ोटो ले लेंगे। फ़ोटो क्लियर होना चाहिए, ब्लर नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों को, ताकि चेकर को चेक करने में आसानी हो। और एक और बात कि आपको यहाँ वीडियो नहीं बनाना है। अगर आप वीडियो बनाएंगे तो फाइल अपलोड होने पर बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। सो वीडियो बिल्कुल भी नहीं बनाना है, सिर्फ फ़ोटो लेकर आपको भेजना है। और फ़ोटो लेते वक्त ये भी ध्यान देना है कि अगल-बगल के सॉल्यूशन भी उस फ़ोटो में ना आ जाए। जिस जो क्वेश्चन पूछा गया है पर्टिकुलर उसी क्वेश्चन का ही आंसर का फ़ोटो आप खींचकर अपलोड करेंगे। तो जैसे कि हमसे पूछा गया था nine upon four minus one upon four, तो हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का फ़ोटो खींचकर अपलोड करेंगे। So now I will click. So ये फ़ोटो आ गई। अब पर अगर आपको लगता है कि फ़ोटो ठीक नहीं आई है तो फ़ोटो लेने के बाद एक प्रीव्यू ये जो दिख रहा है अभी, इसको आप चेक कर लो कि आप ये क्लियर है कि नहीं फ़ोटो। अगर मान लो आपने गलती कर दी है, फ़ोटो ब्लर आ गया है या कुछ पोर्शन छूट गया है फ़ोटो में, तो आपको आप फिर से फ़ोटो ले सकते हो उसका। ओके, सो अपलोड करने से पहले ही आप चेक कर लो कि वो फ़ोटो ठीक आया है कि नहीं। यहीं पर आपको चेक करना है। और यहाँ पे आप ये जो री बटन दिख रहा है, आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप फिर से फ़ोटो ले सकते हैं अगर आप इस फ़ोटो से सेटिस्फाई नहीं हैं तो।
सो मैं इस री बटन पे जैसे क्लिक करता हूँ तो फिर से ये मैं फ़ोटो ले सकता हूँ यहाँ पर, और इसको मैं क्लिक करूँगा तो अगेन this ये फ़ोटो मैंने लिया। अब जब हम सेटिस्फाई हो गए कि हाँ ये फ़ोटो अब सही है, इससे अपलोड कर सकते हैं, तो हम इस राइट बटन पर क्लिक करेंगे जो कि यहाँ पर इस बॉटम कॉर्नर पे मिलेगा, बॉटम राइट कॉर्नर पर राइट बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जैसे ही राइट बटन पर क्लिक करेंगे तो ये विंडो ओपन होगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि ये विंडो ओपन ना हो और आपकी फ़ाइल अपलोड ना हो, तो आपको फिर से वही चीज़ वही प्रोसेस रिपीट करना है। यहाँ पर पैनिक नहीं होना है, ओके। आपको वही प्रोसेस जो मैंने प्रोसेस बताया अपलोड करने का फिर से रिपीट करना है। तो बस यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, अपलोड पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे हम अपलोड पर क्लिक कर रहे हैं तो फाइल अपलोड हो रही है, प्रोग्रेस बार धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, इसका वेट करना है, ओके। यहाँ पे हम इस अभी हम इसको डिस्टर्ब नहीं करना है इस प्रोसेस को बिल्कुल भी। ये अपलोड होगा, कुछ ही सेकंड में अपलोड हो जाएगा। अब ये प्रोग्रेस बार पूरा फिल हो गया। अब यहाँ पे ये फाइल अपलोड हो चुकी है। यहाँ पर अपलोड होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा ये, ओके। सो इसका मतलब ये है कि आपकी फ़ाइल अपलोड हो चुकी है। सो now आप दूसरे क्वेश्चन पे मूव कर सकते हैं, ओके। नाउ हम दूसरे क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Find the difference of seven upon ten and three upon ten. अब फिर अगेन वही प्रोसेस रिपीट करना है, ऐड फाइल पर जाना है। ऐड फाइल पर जाने के बाद select files from your device पर क्लिक करना है। फिर कैमरा को क्लिक करेंगे। कैमरा को क्लिक करने के बाद उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के सॉल्यूशन का आपको पिक ले लेना है। पिक लेने के बाद आपको बस ये राइट बटन पर दबाना है, बॉटम राइट कॉर्नर पर। फिर ये विंडो ओपन होगा। इस विंडो ओपन होने के बाद अब यहाँ पर अपलोड बटन पर बस हमको क्लिक करना है। अपलोड बटन पर क्लिक करेंगे, प्रोग्रेस बार पूरा फिल होने दीजिए। यहाँ पर इसको डिस्टर्ब नहीं करना है, वीडियो अपलोड नहीं करना है, वीडियो नहीं बनाना है, okay. Only only you have to send the pic picture, not video. So इस प्रोग्रेस बार को आपको पूरा फिल होने देना है। उसके बाद फिल होने के बाद ये अपलोड हो जाएगा और अपलोड होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। तो सबमिट, अब ये दो क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया, अब हमको सबमिट करना है। तो सबमिट बटन पर क्लिक करके हम अपने आंसर को सबमिट कर सकते हैं, ओके। बट समटाइम्स क्या होता है कि Google form में आ, ये आ, मतलब ये फाइल्स अपलोड होने के बाद भी क्या होगी कि डिस्प्ले नहीं होगी यहाँ पर, तो वहाँ पर आपको पैनिक नहीं होना है। अगर मान लीजिए फ़ाइल जैसे यहाँ पे हमारी दो फाइल हमने अपलोड की वो डिस्प्ले हो रही है, मान लीजिए अपलोड होने के बाद भी अगर वो डिस्प्ले ना हो रही हो तो उस केस में वही प्रोसेस रिपीट करके उसको फिर से आप अपलोड कर दीजिए उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के आंसर को फ़ोटो लेकर, ओके।
तो बिफोर सबमिटिंग मेक श्योर कि आपके सारे आंसर अपलोड हैं, और अपलोड हैं ये कैसे पता चलेगा? इन आइकन्स को देखकर पता चलेगा। कुछ इस तरह के आइकन दिखेंगे अपलोड होने के बाद, ये बता रहा है कि हमारी फ़ाइल अपलोड हो चुकी है। ओके, सो अगर ये नहीं दिख रहा है, इस तरह का आइकन आपको नहीं दिख रहा है, तो आपको वो प्रोसेस फिर से रिपीट करना पड़ेगा। सबमिट करने से पहले मेक श्योर कि आपके सारे फाइल्स अपलोडेड हैं। अप, ये श्योर होने के बाद ही सबमिट बटन को दबाना है। तो हम सबमिट बटन को दबाएंगे तो यहाँ पर नाम पूछ रहा है, तो नाम भी डालना ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम नाम दे देते हैं डेमो। सो हमने नाम दिया, उसके बाद अब हमको सबमिट बटन दबा देना है। तो जैसे ही हम सबमिट बटन दबाएंगे, your answer will get submitted. Okay, hope you all understand. Thank you.